नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सब? साथियों, यदि आपने रेलवे का एग्ज़ाम दिया है तो नया नोटिस आ चुका है निकल करके, और क्या नोटिस आया है वह आप सबके लिए काम का है। और आज ही वह नोटिस आया है तो आप उस नोटिस को ध्यान से पढ़ लीजिए, ध्यान से देख लीजिए इस वीडियो को। और वह नोटिस है, मैं आपको बताना चाहूँगा, देख लीजिए, मैं आपने आप मैंने स्क्रीन पर ओपन कर रखा है। वह नोटिस है एएलपी से रिलेटेड। एएलपी देखिए, C E N zero one slash दो हज़ार अट्ठारह A L P and technician post के रिलेटेड है। और उसमें भी किससे related, notice on revised short list date, exam date and section wise mark for second stage CBT, यानी कि दूसरी जो स्टेज होगी आपकी एग्ज़ाम की उसके रिलेटेड। ये देखिए, फटाफट एक बार पढ़ लेते हैं क्या है इसमें नोटिस में। इसमें दिया गया है कि जो फर्स्ट स्टेज में जो आपका एग्ज़ाम हुआ था, जिसका रिजल्ट दो ग्यारह दो हज़ार अट्ठारह का आया था, तो उसमें कुछ कैंडिडेट्स ने जो है वहाँ पर बताया कि इसमें क्वेश्चन एरर जो थे, क्वेश्चन थे वो गलत थे, या जो उनका ट्रांसलेशन था वो उनका गलत था, तो एक बार फिर से उनका रिजल्ट दिया जाएगा। तो इसलिए पहले जो था एग्ज़ाम, जो सेकंड स्टेज जो रखा था रेलवे ने, वो रखा था बीस बारह दो हज़ार अट्ठारह को सेकंड स्टेज के लिए। लेकिन अब उसको सेकंड बार जब रिजल्ट देंगे तो उसको चेंज कर दिया गया है और अब होगा वो इक्कीस, बाईस और तेईस जनवरी दो हज़ार उन्नीस को। ये देख लीजिए और ये देख लीजिए, तेईस जनवरी दो हज़ार उन्नीस को होगा, इक्कीस, बाईस, तेईस को। अब उसमें क्या-क्या एग्ज़ाम में जो है क्या-क्या आएगा, क्या सिलेबस रहेगा, यह आपका लगभग नब्बे मिनट का क्वेश्चन होगा। नब्बे मिनट का जो है आपके सभी पेपर होंगे, मतलब जो पेपर होगा वो नब्बे मिनट का टाइम होगा उसमें। और 120 minute P D P W D candidates जो होंगे उनके लिए, और आपके 100 क्वेश्चन होंगे। One third, one third negative marking होगी आपकी। ये इसमें लिखा है साफ-साफ शब्दों में, देखिए वन थर्ड नेगेटिव मार्किंग है। और आप में इसमें मैथमेटिक्स होगा 25 नंबर का, 25 क्वेश्चन होंगे। जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग होगी आपकी 25 नंबर के, 25 क्वेश्चन होंगे। और basis, basic science and engineering होगी 40 नंबर की, जिसमें 40 क्वेश्चन होंगे। और general awareness and current affair आपकी होगी 10 नंबर की, जिसमें क्वेश्चन होंगे 10। तो टोटल 100 क्वेश्चन और 100 मार्क्स का आपका होगा टोटल, ठीक है। फिर आपका बचता है पार्ट बी, ये था पार्ट ए, और पार्ट बी आपका होगा 60 मिनट का, 80 मिनट जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं उनके लिए होगा। तो इसमें 60 मिनट में क्वेश्चन हो करने होंगे आपको 75, और इसमें भी आपकी वन थर्ड नेगेटिव मार्किंग होगी।
तो आपकी सी बी टी सेकंड में जो है दो पार्ट होंगे, एक पार्ट वन और एक पार्ट पार्ट ए और पार्ट बी। तो यह जो है आपका टोटल जो ड्यूरेशन होगा वो होगा आपका लगभग दो घंटे तीस मिनट का टाइम। तो आप इसको अपना देख लीजिए, या आज ही आया है चार बारह दो हज़ार अट्ठारह को, अभी अभी थोड़ी देर पहले, तो आप इसमें देख सकते हैं और अपनी एक प्रिपरेशन कर सकते हैं। यदि आप इसी महीने एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो इस महीने में एग्ज़ाम नहीं है, आपका होगा जनवरी में। तो थैंक यू साथियों, यही थी आज की ताज़ा अपडेट। धन्यवाद।